हेलो फ्रेंड्स, इस lecture में आज हम Multi Line Text को डिस्कस करेंगे। लास्ट lecture में हम Single Line Text को ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो फ्रेंड्स, AutoCAD में दो प्रकार का text होता है, Single Line Text और Multi Line Text. Single Line Text को हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं जबकि हमें अपनी drawing में कहीं सिंगल या डबल लाइंस लिखनी होती हैं। मतलब एक या दो लाइंस अगर आपको लिखनी है तो आप Single Line Text को यूज़ करिए, और अगर आपको बहुत ज़्यादा text लिखना है, नोट्स लिखने हैं, जैसे कि हम नॉर्मली इंग्लिश के अंदर पैराग्राफ बना के टाइप करते हैं, तो ऐसी सिचुएशन में हमें Multi Line Text को यूज़ करना होता है। तो multi line text is normally use for writing down multiple lines of text in our drawings. The way we write down paragraph text in a format. जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे कि हम पैराग्राफ फॉर्मेट में text को लिखते हैं, उसके लिए आपको Multi Line Text को यूज करना होगा। One multi-line text behaves like one single object or entity. Friends, अगर आप एक सिंगल मल्टी लाइन कमांड को यूज करके कोई text लिखते हैं तो पूरे का पूरा जो text है वो सारी लाइंस एक सिंगल ऑब्जेक्ट की तरह से बिहेव करेगा। तो हमें इस तरह के text को फॉर्मेट करने में आसानी होती है, उसको मैनेज करने में आसानी होती है। इसीलिए ज़्यादा text होने की स्थिति में हमें Multi Line Text कमांड को यूज करना चाहिए। इस Multi Line Text कमांड को हम बुलेटेड या नंबर्ड text लिस्ट बनाने के लिए भी यूज कर सकते हैं। हमारा Multi Line Text में मल्टीपल पैराग्राफ्स हो सकते हैं, इसमें आप इवन कॉलम्स भी क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर आपको कहीं पे भी कॉलम्स के तरह से, कॉलम के द्वारा आपको अगर कोई text शो करना है, कॉलम्स को इंक्लूड करना है आपको text के अंदर, तो भी आप इस Multi Line Text कमांड को यूज कर सकते हैं। Multi line text command can be found in annotation panel of ribbon toolbar within home tab. जी हाँ फ्रेंड्स, ये हमारे होम टैब पे एनोटेशन पैनल के अंदर आपको मिल जाएगा रिबन टूल बार पे। और इस Multi Line Text को आप टेक्स्ट पैनल पे भी आप इसको आपको मिल जाएगा, जो हमें एनोटेट टैब के ऊपर मिलता है। और आप Multi Line Text कमांड को रन करने के लिए कमांड लाइन के ऊपर एमटी कमांड को भी टाइप कर सकते हैं, जो Multi Line Text कमांड का शॉर्टकट होता है। तो या तो हम इसमें एम टेक्स्ट टाइप कर सकते हैं या फिर एम टी टाइप कर सकते हैं, और M T stands for multi line text. Multi line command के अंदर भी फ्रेंड्स हमारे तीन options हैं। एक, हम text को राइट कैसे करेंगे, उसको हम मैनेज कैसे करेंगे, फिर हम उसको एडिट कैसे करेंगे, और text स्टाइल का जो कमांड है वो हमारा सेम है जो हम पिछले lecture Single Line Text में ऑलरेडी देख चुके हैं। अब एक बार फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूंगा, एक एग्जांपल आपको दिखाना चाहूंगा कि ये जो हमारे पास text है लेफ्ट साइड में, जैसे यहाँ पर हमने एक एक चेयर का प्लान व्यू है, तो इस तरह का सिंगल लाइन अगर हमें कोई भी टाइप करना है अपनी drawing के अंदर, चेयर डैश प्लान व्यू, ये हम यूज करेंगे Single Line Text को। और इस तरह से अगर हमें पूरा पैराग्राफ बना करके ज्यादा text अगर हमें यहाँ पे टाइप करना है तो ऐसी सिचुएशन में हम यूज करेंगे Multi Line Text को। तो दोनों text को हम कब और कैसे हमें यूज करना है, ये सिचुएशन या ये आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा।
आइए चलते हैं मॉडल स्पेस में और ट्राई करते हैं Multi Line Text को। फ्रेंड्स, यहाँ पर जैसे ज़्यादा समय ना लगे तो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी कुछ text को यहाँ पर प्लेस किया हुआ है, जो एक पैराग्राफ text है जिसमें मल्टीपल पैराग्राफ्स हैं। इसको कैसे टाइप करेंगे ये मैं आपको एक बार बता देता हूँ। ये Multi Line Text को टाइप करने के लिए आपको पहले कमांड को पिक करना होगा। हमने यहाँ पर क्लिक करके Multi Line Text command को सेलेक्ट कर लिया और फिर हमें यहाँ पर एक रेक्टेंगुलर एरिया डिफाइन करना होता है, ये बताने के लिए कि हमारा जो text है वो इस रेक्टेंगल की विड्थ के अंदर एडजस्ट होना चाहिए। और आप इसको जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे, हमने एक रेक्टेंगुलर एरिया को डिफाइन कर दिया। अब आप यहाँ पर इसको टाइप करना स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर attention engineers, architects, interior designers and aspiring designers. तो जैसे ही आप अपने text को टाइप करते हैं और उसके बाद आपको यहाँ पर क्लोज टेक्स्ट एडिटर पर क्लिक करना होगा, तो ये text आपको यहाँ पे नजर आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये text किस तरह से हम स्टार्ट करते हैं ये मैं आपको बता चुका हूँ। बाकी इस text को हमने ऑलरेडी यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर पेस्ट किया हुआ है, तो इसी के ऊपर अब हम बाकी के जो options हैं Multi Line Text के, हम इसी text के ऊपर अप्लाई करेंगे। इस text पे अगर हमें कभी भी कोई एडिटिंग करनी है फ्रेंड्स, तो हम इस text के ऊपर जाके, जैसे हम Single Line Text पे करते हैं, इस text पे जाकर के हम डबल क्लिक कर सकते हैं, या फिर हम यहाँ पर ईडी कमांड टाइप कर सकते हैं। ईडी कमांड का मतलब है एडिट करना चाहते हैं हम text को, और जैसे ही हम text को सब सेलेक्ट करेंगे ये हम एडिटिंग मोड के अंदर आ जाते हैं। एडिटिंग मोड में आते ही Multi Line Text के जितने भी हमारे कमांड्स हैं या options हैं वो आपको यहाँ पर रिबन टूल बार पे नजर आने लगते हैं। अब इन options को हम वन बाय वन ट्राई करेंगे। सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पर Multi Line Text के स्टाइल को चेंज करने का। तो फ्रेंड्स, हमने अपनी drawing के अंदर दो स्टाइल्स को डिफाइन किया हुआ है। एक स्टैंडर्ड स्टाइल है जो पहले से मौजूद था, और एक हमने इसमें थिक करके एक इसमें स्टाइल दिया हुआ है। तो अगर आपको अपने Multi Line Text के स्टाइल को चेंज करना है तो आप जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये पूरे के पूरे text को इस तरह से दूसरे स्टाइल में चेंज कर देगा। तो एक बार हमें स्टाइल बनाने के बाद में Multi Line Text के स्टाइल को चेंज करना बहुत आसान है। ये पूरे के पूरे Multi Line Text को एक बार क्लिक करते ही चेंज कर देता है। यहाँ से हम अपने text के साइज को चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पर जो अटेंशन मैंने लिखा है, इस अटेंशन को मैं फर्स्ट लाइन में लाना चाहता हूँ और बाकी इंजीनियर्स, आर्किटेक्ट्स, इंटीरियर डिजाइनर्स इसको मैं सेकंड लाइन में लाना चाहता हूँ। तो यहाँ पर हम कर्सर को प्लेस करेंगे और एंटर को प्रेस करके मैं इन सब जो यहाँ पर text है इसको मैं सेकंड लाइन में ले आता हूँ। अब मैं अटेंशन वाले वर्ड को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ आपको सेलेक्ट करने के लिए फ्रेंड्स माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस करके माउस को या कर्सर को इस text के ऊपर मूव करना होगा, तो ये पूरा का पूरा text हमारा सेलेक्ट हो जाएगा। और अब आप यहाँ पर क्लिक करके आप इसके साइज को सपोज मैं 40 यूनिट्स का करना चाहता हूँ, मैंने यहाँ पर 40 कर दिया और आप देख सकते हैं कि अटेंशन वर्ड का जो साइज है वो अब 40 यूनिट्स का हो चुका है। इसके बाद यहाँ से हम text को सेलेक्ट करके इसको बोल्ड कर सकते हैं। मैंने इसको बोल्ड बना दिया है। आप फिर क्लिक करेंगे, ये फिर से नॉर्मल या रेगुलर text में वापस आ जाएगा। आप यहाँ पर क्लिक करके अपने text को अंडरलाइन कर सकते हैं। यहाँ से हम अपने text का जो केस है, अपर केस या लोअर केस, उसको हम चेंज कर सकते हैं। जैसे कि ये ऑलरेडी अपर केस में है, अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो ये पूरा text हमारा लोअर केस में चेंज हो जाएगा। अब मैं दोबारा से यहाँ पर क्लिक करके इसको अपर केस में कन्वर्ट कर सकता हूँ। यहाँ से हम अपने text को इटैलिक बना सकते हैं। यहाँ से हम text को ओवरलाइन कर सकते हैं, मतलब हमारे text के ऊपर एक यहाँ पर लाइन आ जाएगी। इसके अलावा यहाँ से हम अपने text का फॉन्ट चेंज कर सकते हैं। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो सारे फॉन्ट्स की लिस्ट हमारे सामने है। इसमें से जो भी फॉन्ट मैं सेलेक्ट करूंगा, इस पर्टिकुलर सेलेक्टेड text का जो फॉन्ट है वो इसी के अनुसार चेंज हो जाएगा। मैं इसको फिर से वापस आ, इसको मैं फिर से वापस रेस्टोर कर लेता हूँ अपने नॉर्मल text पे। हमारा जो text था नॉर्मल वो था एरियल, हम इसको एरियल ब्लैक पे फिर से, सॉरी ये हमारा एरियल नहीं है, ये हमारा text है, एरियल text है, not aerial. तो हम यहाँ पर इसको वापस फिर से एरियल वाले text पे वापस ले आते हैं। तो इस तरह से यहाँ से हम सेलेक्टेड text का फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं। ये होता है कलर चेंज करने के लिए। सेलेक्टेड text के कलर को सपोज मैं रेड करना चाहता हूं तो मैं यहाँ पे क्लिक करके इसको मैं रेड कलर कर देता हूं। तो देखिए जितना text हमने सेलेक्ट किया था, केवल इस अटेंशन वर्ड को हमने सेलेक्ट किया हुआ था, इसका कलर मैंने चेंज कर दिया है रेड कलर पे। इसको फिर से सेलेक्ट करके मैं वापस यहाँ पर क्लिक करके इसको वापस बाई लेयर पे रेस्टोर कर देता हूँ। ये फिर एक इसमें ऑप्शन होता है फ्रेंड्स, इसमें मास्किंग करने का, कि जो text को आप, जैसे ये हमने यहाँ पर Multi Line Text को लिखा है, अगर मैं इसको मास्किंग करना चाहता हूँ, मतलब मैं इसको बैकग्राउंड से सेपरेट करना चाहता हूँ, तो हम बैकग्राउंड मास्क वाले ऑप्शन को यहाँ पे यूज कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स ये है हमारा जस्टिफिकेशन ऑप्शन, जहां पर कि हम अपने text के जस्टिफिकेशन को डिफाइन करते हैं कि आपको जो text है वो टॉप लेफ्ट अलाइन रखना है, top centre, top right, middle left, middle centre, middle right या बॉटम लेफ्ट, बॉटम सेंटर और बॉटम राइट। तो ये options हम पहले Single Line Text के अंदर ऑलरेडी चेक कर चुके हैं, ट्राई कर चुके हैं। चलिए मैं आपको एक ऑप्शन यहाँ पर, एक या दो options मैं आपको बता देता हूं तो आपको ये क्लियर हो जाएगा। सपोज फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर एक रेक्टेंगल बना लिया।
और इस रेक्टेंगल के अंदर मुझे Multi Line Text को टाइप करना है। तो मैं यहाँ पे टाइप करूंगा एम टी कमांड को लेने के लिए मैंने एंटर किया और मैंने यहाँ पर पहला कॉर्नर यहाँ पे क्लिक किया और मैंने इसका डायगोनली अपोजिट पॉइंट या कॉर्नर को मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। अब जब मैं यहाँ पे जस्टिफिकेशन को चेंज करता हूँ, टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे अभी ये इसका जस्टिफिकेशन है, तो जब मैं यहाँ पे फ्रेंड्स इसको टाइप करूंगा, सपोज मैं इसका साइज को चेंज कर लेता हूँ 40 यूनिट्स पे और फिर मैं इसको टाइप करता हूँ अटेंशन, तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि इस text का जो जस्टिफिकेशन है वो टॉप लेफ्ट से आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे जाकर के इसके जस्टिफिकेशन को मिडिल लेफ्ट कर देता हूं तो ये text हमारा इस ब्लॉक के मिडिल लेफ्ट से यहाँ पर अब अलाइन हो गया है। और इसी प्रकार अगर मैं यहाँ पे जाकर के इसको बॉटम लेफ्ट कर देता हूं तो ये text हमारा इस पूरा जो हमारा रेक्टेंगल था, जितना हमने रेक्टेंगुलर स्पेस को यहाँ पे डिफाइन किया था, उस पे बॉटम लेफ्ट कॉर्नर पे इस पे अलाइन हो जाता है। तो ये मतलब होता है जस्टिफिकेशन। तो ज्यादातर हम लोग टॉप लेफ्ट ऑप्शन को यूज करते हैं क्योंकि नॉर्मली जो हम इंग्लिश को टाइप करते हैं वो टॉप लेफ्ट कॉर्नर से स्टार्ट करके और फिर हम उसको नीचे की तरफ टाइप करते हैं। तो जस्टिफिकेशन आपको क्लियर हो गया होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर एक ऑप्शन है हमारे पास बुलेट text का। आ, तो मैं यहाँ पर वापस आ जाता हूँ। मैंने यहाँ पर डबल क्लिक किया, हम एडिटिंग मोड में आ जाते हैं। अब देखिए बुलेट्स एंड नंबर्स को हम यूज करते हैं अपनी लिस्ट बनाने के लिए। फॉर एग्जांपल यहाँ पर engineers, architects, interior designers and aspiring designers को मैं अलग अलग लाइंस के अंदर या अलग अलग पैराग्राफ्स के अंदर लाना चाहता हूं। तो देखिए मैं इसको यहाँ पर डिलीट किया और मैंने इस आर्किटेक्ट को नेक्स्ट लाइन में मूव कर दिया एंटर की को यूज करके। इसी प्रकार हमने यहाँ पर इस कॉमा को डिलीट करके इंटीरियर डिजाइनर्स को हमने नेक्स्ट लाइन में मूव कर दिया और इसी तरह से हमने यहाँ पर इस एंड वर्ड को डिलीट करके हमने एस्पायरिंग डिजाइनर्स को भी अलग हमने एक लाइन के अंदर मूव कर दिया और यहाँ पर मैं एंटर करके एक लाइन गैप और यहाँ पर इंट्रोड्यूस कर देता हूँ। अब सपोज इन चारों के चारों जो टैग्स हैं, इंजीनियर्स, आर्किटेक्ट्स, इंटीरियर डिजाइनर्स और एस्पायरिंग डिजाइनर्स, इन सबको मैं एक बुलेट से मैं डिफाइन करना चाहता हूं। मतलब सभी लाइंस के शुरुआत में मैं यहाँ पर बुलेट्स को या नंबर्स को प्लेस करना चाहता हूं, तो हम यहाँ पर बुलेट्स एंड नंबरिंग को यूज करेंगे। तो मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा और इसके बाद मुझे अगर नंबर चाहिए तो मैं नंबर पर क्लिक करूंगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि चारों लाइन से पहले 1 2 3 4 यहाँ पर नंबर ऑटोमेटिकली AutoCAD ने इंसर्ट कर दिए हैं। अगर मुझे नंबर्स की जगह यहाँ पर बुलेट्स चाहिए तो मैं यहाँ पे बुलेटेड कर दूंगा, तो यहाँ पे देखिए बुलेट्स आ जाते हैं। तो इस तरह से आप अपने text को बहुत अच्छी तरह से फॉर्मेट कर सकते हैं। एक लिस्ट को भी आप अपने Multi Line Text के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर लेटर्ड ऑप्शन है, अगर आपको लोअर केस लेटर्स चाहिए तो ए बी सी डी यहाँ पर लोअर केस के अंदर आ गए हैं। और इसी प्रकार हम यहाँ पर क्लिक करके लेटर्ड में अगर हम इसको अपर केस करते हैं तो यहाँ पर कैपिटल में लेटर्स यहाँ पर आ गए हैं।
सपोज मैं इसको फिर से वापस नंबर्ड पे करना चाहता हूं तो वन टू थ्री फोर यहाँ पर नंबर्स आपको नजर आ गए हैं। तो ये था हमारा बुलेट्स एंड नंबरिंग के बारे में। इसके अलावा यहाँ पर हमारे पास कुछ options हैं लाइन स्पेसिंग से रिलेटेड कि लाइंस के बीच के स्पेसिंग को आप कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे जाकर के लाइन स्पेसिंग बाय डिफॉल्ट होता है वन एक्स। वन एक्स मतलब डिफॉल्ट लाइन स्पेसिंग। अगर आप इसको 1.5 कर देते हैं तो जितने पैराग्राफ्स या लाइंस को आपने सेलेक्ट किया हुआ होगा उन लाइंस के बीच में लाइन स्पेसिंग बढ़ जाएगा। अब सपोज मैं इसको 2x कर देता हूं तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लाइन स्पेसिंग डबल हो चुका है। तो यहाँ से हम लाइन स्पेसिंग को मैनेज कर सकते हैं। और ये है हमारा नॉर्मल जस्टिफिकेशन कि हमें लेफ्ट से जस्टिफाइड रखना है text. अभी देखिए जो हमारा जो text है ये बेसिकली अभी आ, ये जस्टिफाई है। जब आप सेलेक्ट करेंगे किसी पैराग्राफ पे जब आप क्लिक करते हैं तो आपको जस्टिफिकेशन यहाँ पे जो सेलेक्टेड होता है वो आपको शो कर देता है कि किस तरह का जस्टिफिकेशन अभी आप यहाँ पे यूज कर रहे हैं। अगर मैं यहाँ पे इसको लेफ्ट जस्टिफाई करूंगा तो ये text लेफ्ट जस्टिफाई हो चुका है। यहाँ से इसको हमने सेंटर जस्टिफाई कर दिया, यहाँ से हमने इसको राइट जस्टिफाई कर दिया। ये है हमारा जस्टिफाई और ये है हमारा डिस्ट्रीब्यूट ऑप्शन। तो डिस्ट्रीब्यूट ऑप्शन में ये कुछ ऐसे होता है कि पूरे का पूरा text एक रेक्टेंगुलर फॉर्म में अपने को डिस्ट्रीब्यूट कर लेता है। तो सबसे ज्यादा यूज होने वाला ऑप्शन है जस्टिफाई ऑप्शन। मैंने जस्टिफाई पे क्लिक करके इसको वापस जस्टिफाई पे रेस्टोर कर दिया है। इसके बाद फ्रेंड्स हम अपने Multi Line Text के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं कॉलम्स को। जैसे अभी हमारा ये जो text है ये एक सिंगल कॉलम text है, इसके अंदर हमने कोई भी कॉलम्स को डिफाइन नहीं किया हुआ है। अगर आपको इस text को कॉलम्स के अंदर ब्रेक करना है तो आप कॉलम वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर डायनेमिक कॉलम और स्टैटिक कॉलम दो प्रकार के कॉलम होते हैं। अभी पहले मैं आपको डायनेमिक कॉलम के बारे में बताता हूं। तो डायनेमिक कॉलम पे जाकर के हमने यहाँ पर पहले मुझे यहाँ पर डायनेमिक कॉलम और मैंने यहाँ पर ऑटो हाइट पे रखा हुआ है इसको, मतलब इसकी हाइट को ये ऑटोमेटिकली एडजस्ट करेगा। अब मैं यहाँ पर क्लिक करके पहले इसमें कॉलम्स को इंसर्ट करूंगा तो हम कॉलम सेटिंग्स पे चले जाते हैं और यहाँ पर हमने नंबर ऑफ कॉलम्स को लिया, ये आपको इसमें जाना पड़ेगा स्टैटिक कॉलम में, और हमने नंबर ऑफ कॉलम्स को यहाँ पर टू कर दिया। तो आपने देखा फ्रेंड्स यहाँ पर कि पूरा text हमारा दो कॉलम्स के अंदर ब्रेक हो चुका है। यहाँ पर आप ऑटो हाइट करेंगे तो ये अपनी हाइट को ऑटोमेटिकली एडजस्ट करेगा और इसी तरह से अगर हम यहाँ पर डायनेमिक कॉलम के अंदर मैनुअल हाइट कर देते हैं तो यहाँ पर हम अपने कॉलम की हाइट को कम ज़्यादा कर सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि एक कॉलम की फर्स्ट कॉलम की जो हाइट है वो सेकंड कॉलम की हाइट के कंपैरिजन में कम है, क्योंकि मैं इसको यहाँ पर मैनुअली एडजस्ट कर सकता हूँ। तो ये था हमारा डायनेमिक के अंदर मैनुअल हाइट और ऑटो हाइट के अंदर सभी कॉलम्स की हाइट बराबर रहती है।
और यहाँ पर आप जैसे जैसे text को टाइप करेंगे ये ऑटोमेटिकली फिर आप अपनी हाइट को यहाँ पर एडजस्ट करेगा और नेक्स्ट कॉलम में ये या इसी इसी की हाइट को ये एडजस्ट कर लेगा। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ text को। इस पैराग्राफ को मैंने सेलेक्ट किया, इसको कंट्रोल प्लस सी से मैंने इसको यहाँ पर कॉपी कर लिया है और इसके बाद मैंने यहाँ पर एक कंट्रोल प्लस वी से मैंने यहाँ पर इस पैराग्राफ को और ऐड कर दिया है। और इसके बाद मैं एक बार और इसको यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। कंट्रोल प्लस वी से मैंने एक बार और पैराग्राफ को यहाँ पर ऐड कर दिया है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पर हमारे कॉलम की जो हाइट है वो बिल्कुल बराबर है और जैसे ही ये वाला हमारा कॉलम फिल होता है, एक नया कॉलम यहाँ पर इंट्रोड्यूस हो जाता है। अब अगर मैं इसकी सपोज मैं यहाँ पे दो कॉलम लेना चाहता हूँ तो मैं इसकी हाइट को यहाँ पे बढ़ा करके मैं इसको वापस दो कॉलम पे ला सकता हूँ। तो ये था हमारा डायनेमिक कॉलम्स। स्टैटिक कॉलम के अंदर आपको नंबर ऑफ कॉलम्स आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं कि कितने आपको, स्टैटिक का मतलब है कि हमें हमें फिक्स कर दिया हमने कि यहाँ पे तीन कॉलम हमें चाहिए या हमें दो कॉलम चाहिए या हमें एक कॉलम चाहिए। एक कॉलम के लिए हमें फिर कॉलम्स को नो कॉलम पे रखना पड़ेगा बिकॉज एक कॉलम इसमें एक डिफॉल्ट ऑप्शन है। तो डायनेमिक कॉलम्स के अंदर आपको कॉलम्स ऑटोमेटिकली आप उसको एडजस्ट हो जाते हैं, मतलब जैसे हम text को ऐड करते हैं उसमें कॉलम्स बढ़ जाएंगे या जैसे हम text को डिलीट करेंगे उसमें कॉलम्स कम हो जाएंगे। और स्टैटिक कॉलम्स के अंदर आप नंबर ऑफ कॉलम्स को यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं। अब जैसे इस text को मैं फिर से वापस दो कॉलम्स में लाना चाहता हूं तो मैं टू पे क्लिक करके इसको वापस टू कॉलम फॉर्मेट में ला सकता हूं। कॉलम्स की विड्थ को हम यहां से एडजस्ट कर सकते हैं। अगर मैं इसको ड्रैग करता हूं तो देखिए दोनों कॉलम्स के बीच का जो गटर विड्थ है, गटर विड्थ को हम कम या ज्यादा कर सकते हैं। और यहां से हम कॉलम की विड्थ को हम चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मुझे कॉलम की विड्थ को मुझे कम करना है तो देखिए दोनों कॉलम्स की विड्थ कम हो गई। अगर मुझे कॉलम्स की विड्थ को बढ़ाना है, दोनों कॉलम्स की विड्थ को हमने बढ़ा दिया। और दोनों कॉलम्स के बीच का जो गटर विड्थ है उसके लिए हम इस ऑप्शन को लेकर के यहाँ पर हम इसकी गटर विड्थ को एडजस्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अब मैं इस कॉलम को हटाना चाहता हूं तो हम यहाँ पे जाकर के नो कॉलम पे क्लिक कर देंगे तो ये कॉलम्स हमारे फिर से सिंगल कॉलम में आ जाएगा। और ये था हमारा नो कॉलम ऑप्शन। इसके बाद अगर मैं इसको सपोज स्टैटिक कॉलम में ब्रेक कर देता हूं टू कॉलम्स में और मुझे यहाँ से जो text है उसको मुझे अगले कॉलम में लेके जाना है तो यहाँ पे आप कर्सर को प्लेस करके कॉलम में जाकर के आप इंसर्ट कॉलम ब्रेक को जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे उतना पोर्शन हमारा text का नेक्स्ट कॉलम में मूव कर जाएगा। और यहाँ पर फिर कॉलम सेटिंग्स के अंदर हमारे पास options हैं। स्टैटिक कॉलम आप यूज कर रहे हैं, इसकी कॉलम विड्थ कितनी है, गटर विड्थ कितनी है, टोटल विड्थ कितनी है, कॉलम नंबर कितना है। यहाँ से आप इन पैरामीटर्स को चेंज करके भी अपने Multi Line Text को एक यूनिट्स के द्वारा या न्यूमेरिक वैल्यूज के द्वारा हम कंट्रोल कर सकते हैं। फ्रेंड्स हमें अगर अपने Multi Line Text के अंदर सिंबल्स को इंसर्ट करना है तो हम यहाँ से सिंबल्स को इंसर्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर इसको थोड़ा जूम करके और यहाँ पर एक लाइन को मैं ऐड कर देता हूँ और मुझे यहाँ पे लिखना है टेम्परेचर Temperature is equal to ten. अब मुझे यहाँ पे डिग्री का सिंबल चाहिए तो मैं सिंबल पर चला जाऊँगा और यहाँ पर डिग्री पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे डिग्री आ जाएगा और फिर मैं यहाँ पे सी टाइप कर दूँगा तो ये सेंटीग्रेड। तो ये हो गया temperature equal to ten degree centigrades. इसी प्रकार अगर मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ डायामीटर इक्वल टू 40 और डायमीटर का सिंबल मैं देना चाहता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे जाकर के आप जैसे डायमीटर का सिंबल देंगे तो यहाँ पर 40 डाया आ जाएगा इसमें। इसी तरह से अगर मैं देना चाहता हूँ कि value equal to plus minus का सिंबल देना है तो मैं यहाँ पे जाकर के प्लस माइनस पे क्लिक करूँगा और फिर मैं यहाँ पे 10 टाइप कर दूँगा तो हो गया value equal to plus minus ten. तो इस प्रकार के स्पेशल सिंबल्स को अपनी Multi Line Text के अंदर इंसर्ट करने के लिए हम सिंबल वाले options को यूज करते हैं और इसके अंदर और भी बहुत तरह के सिंबल्स हैं यहाँ पर, आप उनको यूज कर सकते हैं, इंसर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है फील्ड। फील्ड का मतलब है फ्रेंड्स कि अगर हमें कोई भी वेरिएबल वैल्यू अपने Multi Line Text के अंदर इंसर्ट करनी है तो उसके लिए मैं फील्ड वैल्यू को यूज करूँगा। तो फील्ड वैल्यू पे जाकर के सपोज मैं यहाँ पर ऑथर को मैं यहाँ पर इंक्लूड कर लेता हूँ, कमेंट्स मैं यहाँ पे लेना चाहता हूँ, फाइल नेम लेना चाहता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं फाइल नेम लेता हूँ और मैं इसको ओके कर देता हूँ, तो जो भी हमारी फाइल का नाम है वो पूरे का पूरा फाइल का नाम यहाँ पर आकर के इंसर्ट हो जाएगा। और ये डायनेमिक ऑप्शन होता है। फील्ड का मतलब है डायनेमिक ऑप्शन। अगर मैं इस फाइल का नाम कभी भी चेंज करता हूं तो नेक्स्ट टाइम जब आप इस drawing को ओपन करेंगे तो यहां पर ये हमारे जो फाइल का नेम है text lecture dash text command dot D W G, ये चेंज होकर के जो भी हमने नया नाम दिया होगा वहां पर ये चेंज हो जाएगा। तो ये आप समझ गए होंगे फ्रेंड्स कि किस तरह से हम लोग यहाँ पर डायनेमिक इंफॉर्मेशन को फील्ड के द्वारा इंसर्ट कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास इसमें एक स्पेल चेक का ऑप्शन होता है कि स्पेल चेक भी आप इसमें कर सकते हैं। मतलब अगर कोई भी मिस स्पेल्ड वर्ड होगा हमारे text के अंदर तो AutoCAD उसको ऑटोमेटिकली हाईलाइट करेगा। अब फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ this is, और मैं यहाँ पर जानबूझ के दिस के अंदर मैंने यहाँ पर डबल I ऐड कर दिया। देखिए जैसे ही मैंने इसको ऑन किया हुआ है तो जो भी अगर आप कोई गलत वर्ड यहाँ पे टाइप करेंगे ये ऑटोमेटिकली इसको हाईलाइट करेगा। अब आपको पता चल जाता है कि ये हमारा जो वर्ड है इसकी स्पेलिंग गलत है, इसको आप सही कर सकते हैं। तो ये था हमारा स्पेलिंग चेकर को आप ऑन करके ही टाइप करें, जिससे कि अगर कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक आप करते हैं तो वो हमें यहाँ पर AutoCAD हमें इंडिकेट करेगा। अपनी डिक्शनरी को चेंज करने के लिए आप एडिट डिक्शनरी पे जाकर के इसको आप चेंज कर सकते हैं। अभी जैसे हमारी अमेरिकन इंग्लिश इसमें सेट हुआ हुआ है, अगर आप चाहें तो इसके अंदर ब्रिटिश इंग्लिश डिक्शनरी को या कैनेडियन इंग्लिश डिक्शनरी को यूज कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन है, किसी भी पर्टिकुलर वर्ड को मैं फाइंड करके अगर किसी दूसरे वर्ड से रिप्लेस करना चाहता हूं तो हम फाइंड एंड रिप्लेस को यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे टाइप किया नोएडा, नोएडा, और ये नोएडा मैं दो तीन जगह टाइप कर देता हूँ, मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया नोएडा। अब इस नोएडा वर्ड को सपोज मैं दिल्ली वर्ड से रिप्लेस करना चाहता हूँ तो मैं फाइंड एंड रिप्लेस में चला जाऊंगा। किस चीज़ को फाइंड करना है, हमने कहा मुझे नोएडा को फाइंड करना है। किस वर्ड से रिप्लेस करना है, हमने कहा इसको मुझे रिप्लेस करना है दिल्ली वर्ड से। तो आप जैसे ही इसको फाइंड पे क्लिक करते हैं तो जहां पे भी इसको नोएडा वर्ड मिलेगा उसको आप फाइंड कर लेंगे, और जब आप रिप्लेस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस नोएडा को ये दिल्ली से रिप्लेस कर देगा। अगर मैं यहाँ रिप्लेस ऑल पे क्लिक करता हूँ तो पूरे text के अंदर इसको जहां पे भी नोएडा मिलेगा वहां पे उसको दिल्ली से रिप्लेस कर देगा। मैं अभी फिलहाल रिप्लेस ऑल करता हूं तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों जगह पर इसने नोएडा को दिल्ली वर्ड से रिप्लेस कर दिया। तो इस तरह से आप अपने text के अंदर बहुत quick find and replace use करके किसी भी वर्ड को आप किसी दूसरे वर्ड से रिप्लेस कर सकते हैं। अगर आपको रूलर यहाँ पे नहीं चाहिए तो आप रूलर को यहाँ पर क्लिक करके ऑफ कर सकते हैं। आप इसको ऑन करेंगे तो रूलर आपको यहाँ पे नजर आएगा, जो हमें हेल्प करता है अपने टोटल text की विड्थ को बताने के लिए कि कितनी विड्थ पे अभी हम काम कर रहे हैं। और अगर हमें टैब्स को भी यूज करना है तो टैब्स के अंदर भी आपको यहाँ पर रूलर को ऑन रखना चाहिए। अंडू करना और फिर ये रीडू करना। इसके बाद आप यहाँ पर क्लोज text एडिटर पर क्लिक करके आप अपने Multi Line Text एडिटर से बाहर आ सकते हैं।
दोस्तों, अगर आप भी CAD सॉफ्टवेयर्स में एक्सपर्ट बन के डिजाइन के फील्ड में आना चाहते हैं तो ज्वाइन करिए हमारे online CAD ट्रेनिंग प्रोग्राम्स, जो बिल्कुल बिगनर लेवल से स्टार्ट होके आपको एडवांस लेवल तक लेके जाएंगे। और वैसे भी इन प्रोग्राम्स पर अभी बहुत जबरदस्त डिस्काउंट्स चल रहे हैं, तो हमें नीचे दिए हुए नंबर पर जल्दी ही कांटेक्ट करें। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पे भी क्लिक कर दीजिए, जिससे कि आपको आने वाले नए वैल्यूएबल वीडियोस के नोटिफिकेशन लगातार मिलते रहें। तो जल्दी ही मिलते हैं एक नए वीडियो में।